Hey students, let's start today's EVS work chapter 9 different occupations, ठीक है, आज हम इसका question B, fill in the blanks करेंगे, number 1 है क्या, our dash means our shoes, हमारे जो shoes होते हैं, जूते होते हैं, उनको कौन ठीक करता है, तो हमने क्या feel किया है, हाँ पे, kobler, याने की mochi, next है, we go to our dash when we are sick, जब हम सीख होते हैं, सीख होता है बिमार, बिमार होते हैं, तो कहाँ पे जाते हैं, तो हमने इहाँ पे feel किया hospital, हम hospital जाते हैं, अस्पतार जाते हैं, number 3 है, our postman delivers dash, जो postman होता है, डाकिया होता है, वो क्या deliver करता है, वो letters, तो हमने इहाँ पे letters ही, वो पत्तर deliver करता है, number 4 है, our writer एक जो writer होता है, लेखक होता है, वो क्या करता है, यहाँ पे हम feel करेंगे rights, मतलब लिखता है, क्या book लिखता है, number five है, a, dash catches the thieves, thieves कौन होते हैं, चोर, चोरो को कौन पकड़ता है, तो हमने यहाँ पे क्या feel किया, policeman, एक पुलिस वाला आदमी जो होता है, वो चोरो को पकड़ता है, next question है, right, T for true and F for false statements, ठीक है, number one statement है, a farmer grows crops for himself, जो एक farmer होता है, किसान होता है, वो crops उगाता है, किसके लिए, फसले crop क्या होती है, फसले उगाता है, अपने लिए, तो false, number two है, a, potter makes pots, जो एक potter होता है, कुमार होता है, वो pot बनाता है, तो यह होगा true, next है, a baker sells household things, जो एक baker होता है, वो household things बेचता है, तो हमारी statement होगी false, next है, we call an electrician to fit the taps, जब घर पे tap fit करवानी होती है, null think करवाना होता है, तो क्या हम electrician को बुलाते हैं, यह होगा false, next है, the tailor stitches our clothes, जो एक tailor होता है, वो हमारे कपडे सीलता है, तो statement होगी true, सब बच्ची इनको learn भी करेंगे, read भी करेंगे और अपनी book में भी fill करेंगे, thank you and have a nice day.